हेलो, स्वागत है आपका अपने चैनल Pratibha Gyan Pathshala में। देखिए, प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना आ रही है। इसमें आपकी काउंसलिंग जो कराई गई थी उसमें किस ज़िले में अभी भी सीटें खाली बची हैं और कहां पर सीटें पूर्ण रूप से भर चुकी हैं, इसके बारे में अपडेट है। देखिए कहां कहां पर ये सीटें आपकी अभी भी खाली रह गई हैं और कहां पर संपूर्ण रूप से ये पूरी भर गई हैं और अभी कितने लोगों ने इस पर काउंसलिंग कराई है और आपके यहाँ पर जो लग गए हैं अभ्यर्थी, उनका जो भी चयन है वह रद्द होने वाला है। वो कल की वीडियो में ही बताया गया था आपको। नई अपडेट आज और आ रही है उन्हीं के बारे में, किन अभ्यर्थियों को अब उनका जो भी चयन है रद्द किया जाना है। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आने वाली महत्वपूर्ण अपडेट आप तक समय से पहुंचती रहे और आप इस भर्ती को लेकर अपडेट रहें। देखिए इसमें क्या कहा गया है, सबसे पहले हम देखेंगे कि कहाँ पर ये काउंसलिंग हुई थी और कितने अभ्यर्थी पहुंचे थे। देखिए यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात, देखिए सबसे पहले हम देख लेते हैं यहाँ देहरादून में। देहरादून में देखिए क्या कहा गया है, शिक्षक भर्ती काउंसलिंग में पहुंचे 510 अभ्यर्थी। कितने पहुंचे हैं अभ्यर्थी? 510 अभ्यर्थी पहुंचे हैं यहाँ पर। प्रदेश में सोमवार को सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए चौथे चरण की काउंसलिंग हुई। काउंसलिंग में 533 यानी 533 अभ्यर्थी पद खाली थे। खाली पदों के विपरीत 510 अभ्यर्थी पहुंचे। यानी कि देखिए यहाँ पर आपके जो भी पद थे 533 थे और 510 अभ्यर्थी पहुंचे। 23 पद अभी भी खाली हैं यहाँ पर। कहाँ पर? देहरादून में अभी भी 23 पद खाली बचे हैं। विपरीत 510 अभ्यर्थी पहुंचे। शिक्षा विभाग के अधिकारियों के मुताबिक काउंसलिंग के बाद चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी किए जाएंगे। देखिए जिस अभ्यर्थी ने देहरादून में काउंसलिंग कराई है उनकी सभी को नियुक्ति पत्र दिया जाना संभव है। उन्हीं को नहीं मिलेगा जिनके डॉक्यूमेंट में कोई कमी पाई जाती है या कोई तत्व ऐसा पाया जाता है जिनको नियुक्ति पत्र नहीं दिया जाए। नहीं तो यहाँ पर 510 अभ्यर्थी पहुंचे हैं, सीटें आपकी 533 थी, या यानी कि यहाँ पर सभी को सुनिश्चित है कि ज्वाइनिंग हो जाएगी उनकी। ये उनके लिए अच्छी खबर है जिसने अपनी काउंसलिंग देहरादून कराई है। आगे और देखेंगे, इसके बारे में जानेंगे और कहाँ कितने पद अभी रिक्त रहने वाले हैं। संपूर्ण जानकारी के लिए आप इस वीडियो पर बने रहें और वीडियो को पूर्ण रूप से देखें। उससे पहले हम देखने से पहले कि कहाँ कितने पद खाली हैं, थोड़ा सा यहाँ पर नज़र डालते हैं। प्रदेश में प्राथमिक चूंकि भर्ती में असमस्या दूर हो गया। अन्य प्रदेशों के अभ्यर्थियों को समान जाति के आधार पर प्राथमिक शिक्षा भर्ती में आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा।
यानी कि जो अन्य राज्य के हैं उन्हें सिर्फ आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा, बाकी वो सामान्य में अगर उनका कट ऑफ बनेगा तो उन्हें नियुक्ति पत्र दिया जाएगा, ज्वाइनिंग दी जाएगी, भर्ती दी जाएगी। लेकिन अगर वो अन्य राज्य से डिलेट करके आए हैं या फिर वो अन्य राज्य के हैं, उनको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। शिक्षा सचिव रविनाथ रमन ने सोमवार को इस संबंध में आदेश जारी किए। शासन के इस आदेश से भर्ती के लिए चयनित लगभग पचहत्तर महिलाएँ अपात्र हो जाएँगी। यानी कि जो भी महिलाएँ हैं उनको आरक्षण का लाभ दिया गया है। उत्तराखंड के बाहर की जो महिलाएँ हैं उनको लाभ यहाँ प्राप्त हुआ है, लेकिन अब उनको समान उनको सामान्य में उनकी मेरिट बनेगी और मैं उनके सामान्य के आधार पर ही चयन किया जाएगा। उनको आरक्षण का लाभ से बाहर कर दिया जाएगा। यदि वो आरक्षण के लाभ से ज्वाइनिंग ली है उन्होंने तो उनको रद्द कर दिया जाएगा। यहाँ साफ साफ लिखा गया है, यदि उनकी मेरिट सामान्य लायक है तो उन्हें ज्वाइनिंग, उनका जो अभ्या जो अभ्यर्थन है वो रद्द नहीं किया जाएगा। और यदि उन्होंने आरक्षण से लेकर वे भर्ती की है तो उनका अभ्यर्थन रद्द कर दिया जाएगा, यानी कि उनका चयन रद्द कर दिया जाएगा। यहाँ पर आगे कहा गया है पिछहत्तर महिलाएँ अपात्र हो जाएँगी, वहीं इन अभ्यर्थियों के जाति प्रमाण पत्र भी जाँच के दायरे में आ गए हैं। देखिए यहाँ पर साफ साफ कहा गया है इन अभ्यर्थियों के जो जाति प्रमाण पत्र बने हैं वो कैसे बने हैं, किस प्रकार बने हैं, बाहर के राज्यों से उनके जाँच पत्र हो जो पत्र हैं उनकी जाँच की जाएगी। प्रमाण पत्रों की जाँच करके गहन अध्ययन किया जाएगा कि ये कैसे कैसे इन्होंने क्या क्या डॉक्यूमेंट किस आधार पर ये जाति प्रमाण पत्र बनवा लिए। आगे कहा गया है शासन ने जिला अधिकारियों को पंद्रह दिन में इन प्रमाण पत्रों की जाँच के आदेश दिए हैं, यानी कि इन प्रमाण पत्रों को जिला अधिकारियों का आदेश मिल चुका है, अब उनको ये जाँच होनी है। आगे कहा गया है महिला महिलाएँ विवाह पूर्व उनके राज्यों में आरक्षण की पात्र बताई जा रही हैं। देखिए विवाह पूर्व विवाह पूर्व जो हैं उनको राज्यों में आरक्षण की पात्र बताई जा रही हैं। उत्तराखंड में विवाह के बाद उन्होंने इसी आधार पर आरक्षण प्रमाण पत्र प्राप्त किए हैं। ऐसी लगभग पचहत्तर अभ्यर्थियों का चयन प्राथमिक शिक्षा भर्ती के लिए हुआ है। देखिए महिलाएँ विवाह पूर्व उनके राज्यों में आरक्षण की पात्र बताई जा रही हैं, विवाह से पहले ही उन्होंने ये प्रमाण पत्र बनवा लिया है। तो यहाँ पर साफ लिखा गया है कि उनकी जाँच की जानी है जिला मजिस्ट्रेट के द्वारा। आगे कहा गया है इसमें अन्य प्रदेशों के अभ्यर्थी आरक्षण के पात्र नहीं, डीएम पंद्रह दिन में करेंगे प्रमाण पत्रों की जाँच। देखिए यहाँ पर आपकी जो भी है जिला मजिस्ट्रेट या डीएम जो करेंगे। पंद्रह दिन में पूर्ण रूप से जांच, पंद्रह दिन के बाद में आपका ये क्लियर हो पाएगा कि किन अभ्यर्थियों का अभ्यर्थन रद्द होना है और किन को ज्वाइनिंग दी जानी है और किन का चयन अभी बना रहना है। आगे कहा गया उत्तराखंड में विवाहित लगभग पचहत्तर महिलाएं नहीं बन सकेंगी प्राथमिक शिक्षक। शासनादेश, देखिए यहाँ शासनादेश आ भी गया कि पिछहत्तर जो है महिला ये नहीं बन पाएंगी अतिथि शिक्षक, जांच होनी है इनकी। आगे कहा गया है, देखिए देखते हैं कहाँ कितनी सीटें पर खाली हैं। देखिए यहाँ पर कहा गया प्रदेश के नौ जनपदों में सोमवार को प्राथमिक सहायक अध्यापक के 533 पदों के लिए चौथे दौर की काउंसलिंग 510 अभ्यर्थी शामिल हुए। यह कहाँ? देहरादून में। सबसे अधिक 190 चमोली और 88 अभ्यर्थी पिथौरागढ़ में शामिल हुए। सबसे कम 9 अभ्यर्थी बागेश्वर में और नई बारह नैनीताल जिले में शामिल हुए। आगे कहा गया है, अब तक चार दौर की काउंसलिंग के बाद प्राथमिक सहायक अध्यापक की कल कुल रिक्त उनतीस सौ छः पदों में से तेईस सौ तिहत्तर पदों के लिए काउंसलिंग हो चुकी है। कितने? तेईस सौ तिहत्तर, यानी दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर पदों के लिए काउंसलिंग हो चुकी है। अभी भी देखिए यहाँ पर पद खाली रह गए हैं। बाकी कहा गया है पाँच सौ तैंतीस पद आरक्षित श्रेणी के हैं। आगे कहा गया है, इसमें देखते हैं, सोमवार देर शाम सख्त खत्म हुई काउंसलिंग के बाद प्राथमिक शिक्षक के अपर निदेशक आर एल आर्या ने बताया कि सबसे अधिक 190 अभ्यर्थी चमोली जनपद के विद्यालयों के लिए आए। यहाँ प्राथमिक सहायक अध्यापक के रिक्त पदों की संख्या कितनी है आप देख सकते हैं। अभ्यर्थियों को कम से कम पाँच साल दुर्गम सेवाएं दी जानी है। अभी देख, यानी कि यहाँ साफ साफ करेगा रिक्त पदों की संख्या आपकी अभी बाकी है। देखिए अध्यापक के रिक्त पदों की संख्या अभी बाकी रह गई है। आगे कहा गया है इसी में ही आप देख सकते हैं कि अभ्यर्थियों को यहाँ पर देखिए, अभ्यर्थियों को कम से कम पाँच साल दुर्गम में सेवाएं देनी चाहिए ताकि दुर्गम में शिक्षकों के पद रिक्त ना रहें। पाँच सौ तैंतीस आरक्षित पदों के लिए चयन किया गया है, मतलब चयन हो जाएगा जिनके अभ्यर्थियों की काउंसलिंग हुई है। और यहाँ पर चयन के लिए प्रक्रिया शुरू हुई थी। पाँच सौ दस अभ्यर्थियों ने यहाँ पर काउंसलिंग कराई है। पाँच सौ तैंतीस में से उनको मिल जाएगा। यहाँ पर सब देखा लिखा गया है कहाँ कितनी सीटें खाली अभी खाली रह गई हैं, देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर इतनी सीटें खाली रह गई हैं। इन चार जनपदों में अब एक भी सीट खाली नहीं है। देखिए रुद्रप्रयाग में खाली नहीं है, उत्तरकाशी, देहरादून और उधम सिंह नगर में बेसिक शिक्षकों के एक भी पद अब रिक्त नहीं रह गए हैं। यानी कि देखिए रुद्रप्रयाग, उत्तरकाशी, देहरादून, उधम सिंह नगर के बेसिक शिक्षकों के एक भी पद अब रिक्त नहीं रह गए हैं। इन चार जनपदों में बेसिक शिक्षकों के चार सौ तिहत्तर पद तीन दौर की काउंसलिंग के बाद भर गए थे, इसलिए इन जनपदों में चौथे दौर की काउंसलिंग नहीं रखी गई है।
देखिए यहाँ पर कुल देखिए सात सौ तैंतालीस पदों तीन दौर की काउंसलिंग के बाद भर गए थे, इसलिए इन जनपदों में चौथे दौर की काउंसलिंग नहीं हो पाई और यहाँ पर अभी तेईस सौ तिहत्तर पदों पर ये भर्ती प्रक्रिया पूर्ण हो चुकी है, यानी काउंसलिंग हो चुकी है। अभी भी कुछ पद बाकी हैं, आप देख सकते हैं उनतीस सौ छः पदों में से अगर आप दो हज़ार तीन सौ तिहत्तर पद को घटाएंगे तो आपके लगभग कितने पद बचेंगे, ये आप खुद ही गुणा भाग कर सकते हैं। इसमें कितना जोड़ घटाव कर सकते हैं कि कितने पद अभी ये खाली रह गए हैं और टोटल पाँच सौ आपके दस पदों पर ये अभ्यर्थी पहुंचे हैं और तैंतीस कुल सारे जनपदों को मिला के कह रहा हूँ मैं। यहाँ पर कुल, यहाँ पर देहरादून की बात नहीं चल रही है, यहाँ पर संपूर्ण जो ज़िले में काउंसलिंग हुई, वो सॉरी राज्य में काउंसलिंग हुई है उनकी बात चल रही है। पाँच सौ दस अभ्यर्थी काउंसलिंग में पहुँचे हैं संपूर्ण राज्य में, ज़िले की बात नहीं है यहाँ पर। तो अगर मैंने पहले बोल दिया हो ज़िला तो उसको संशोधन करके देखा जाए और पढ़ा जाए। यह आज की महत्वपूर्ण अपडेट थी। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।